This video is specifically for Sony users. इस वीडियो में है थोड़ा सा बटन्स का कस्टमाइजेशन कि कैसे आप बटन्स को कस्टमाइज़ करके अपना टाइम सेव कर सकते हैं। मेन्यू में जाने से बहुत सारा टाइम वेस्ट होता है और सिचुएशन कई बार ऐसी होती है कि आपके पास इतना टाइम नहीं होता कि आप मेन्यूज़ में जाके सेटिंग्स ही चेंज करते रहें। आपको क्विक रिस्पॉन्स देना होता है, तो उसके लिए आपको अपनी बटन्स को कस्टमाइज़ करना पड़ेगा सोनी कैमराज में। तो ये वीडियो होने वाली है फ़िलहाल Sony A7III के बारे में। तो अगर आप एक सोनी यूज़र हैं तो ये वीडियो आपके लिए है स्पेशली। पहले देखते हैं मैंने किन बटन्स पर क्या-क्या चीज़ें कस्टमाइज़ कर रखी हैं।
तो ये रहा मेरा A7 three, इसकी बटन्स को मैंने कस्टमाइज़ कर रखा है। बेसिकली शूट करते टाइम पर कुछ लिमिटेड चीज़ें ही चाहिए होती हैं जिनका क्विक एक्सेस चाहिए होता है, जैसे कि shutter control, aperture control, white balance, ISO और फोकस मोड्स। ये सारे इंस्टेंटली चाहिए होते हैं। मेन्यूज़ में जाने से बहुत टाइम वेस्ट होता है, तो बटन्स पर अगर कस्टमाइज़ कर दें तो बहुत फास्ट होता है। तो मैंने कस्टमाइज़ कर रखा है सी वन को फ़िलहाल जूम के लिए, यानी क्रॉप जूम जो इसका फीचर है उसके लिए, सी टू को मैंने वाइट बैलेंस के लिए, सी थ्री को मैंने मैनुअल फोकस और ऑटो फोकस के लिए, ये मैंने फोकस मोड्स के लिए कर रखा है और ये बटन्स कर रखी हैं मैंने। ये दोनों ही बटन्स फ़िलहाल मैंने रिकॉर्डिंग के लिए कर रखी हैं, रिकॉर्डिंग स्टार्ट और स्टॉप के लिए, दोनों से ही होता है क्योंकि बहुत कन्फ्यूज़न होती थी इसमें। तो हमें बेसिक बेसिक फंक्शंस ही चाहिए थे क्विक एक्सेस के लिए। तो आईएसओ तो आपका डायरेक्ट इस पर ही है, व्हील पर ही है, इस पर आईएसओ को रखा हुआ है व्हील पर। शटर इससे हो गया, अपर्चर फ्रंट वाले रिंग से हो गया, ये तो बाय डिफ़ॉल्ट है, इसमें कोई चेंजेस नहीं किए हैं। प्लस सी वन से मैंने आपको जूम बताया, सपोज़ ये मेरा 105 का जूम हो गया मैक्सिमम, अब मुझे एक्स्ट्रा जूम चाहिए तो जो क्रॉप फंक्शन इसमें आता है, क्रॉप जूम आता है, वो मैं यूज़ कर सकता हूँ एक्स्ट्रा रीच के लिए। थोड़ी सी क्वालिटी डाउन होती है पर वो जस्टिफाइड है, कोई इतना खास फ़र्क नहीं पड़ता और वो यूजेबल है। तो इससे मैं जूम एक्सेस कर लेता हूँ एक्स्ट्रा पंच के लिए, एक्स्ट्रा क्रॉप के लिए। और उसके बाद सी टू पर मैंने कस्टमाइज़ कर रखा है वाइट बैलेंस को, प्रेस करते ही वाइट बैलेंस, यहाँ से मैं वाइट बैलेंस चूज़ कर लेता हूँ। जो भी वाइट बैलेंस मुझे चाहिए मैं तुरंत यहाँ से चूज़ कर लेता हूँ। ओके, उसके बाद मैंने सपोज़ ये मेरा सब्जेक्ट है, मैंने फोकस किया इस पर और फोकस को मैंने मैनुअल लॉक कर दिया। तो सी थ्री को मैंने मैनुअल फोकस और ऑटो फोकस के लिए कस्टमाइज़ कर रखा है, यानी फोकस आपका लॉक हो जाएगा और अनलॉक करने के लिए। तो ये मैंने ये कर रखा है इस बटन को। तीन बटन्स हो गई, सी वन, सी टू और सी थ्री, ये तीन बटन्स हो गई। नेक्स्ट है आपका सी फोर। तो सी फोर मैंने कर रखा है आपका फोकस मोड्स के लिए कि कौन सा फोकस पॉइंट आपको सेलेक्ट करना है। अलग-अलग सिचुएशन के हिसाब से अलग-अलग पॉइंट्स सेलेक्ट करने पड़ते हैं, तो उसके लिए मैंने क्विक एक्सेस के लिए मैंने सी फोर को कस्टमाइज़ कर रखा है। उसके बाद जॉयस्टिक को, जॉयस्टिक का सेंटर क्लिक अगर करें तो इस पर तो नहीं हो रहा है, अगर मैं फॉर्मेट थोड़ा सा चेंज कर दूं तो फिर आपका, वैसे मैंने उसको रखा हुआ है फेस डिटेक्शन ऑन और ऑफ, ऑफ के लिए। देखिए जैसे मैं जॉयस्टिक को सेंटर प्रेस करता हूँ, ये फेस डिटेक्शन मेरा आ जाता है ऑन और ऑफ के लिए। तो इसके लिए रखा हुआ है इसको फेस डिटेक्शन ऑन ऑफ करने के लिए। प्लस मैंने बताया आपको कि ऑटो फोकस ऑन और रिकॉर्ड बटन, इन दोनों से ही रिकॉर्डिंग मैंने कर रखी है। बहुत कंफ्यूजन हो जाती है कई बार, क्योंकि इसकी बटन जो है ये बहुत कॉर्नर में है, तो गलती से आपका मोस्ट ऑफ द टाइम ये बटन दबती है। आपको लगता है कि आपने रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर दी है, पर ऐसा होता नहीं है, तो वो प्रॉब्लम हो जाती है बाद में उससे। तो मैंने इस इन दोनों ही बटन्स को रिकॉर्डिंग के लिए कस्टमाइज़ कर रखा है, बाय डिफ़ॉल्ट बटन को और ए एफ ऑन को, क्योंकि ये मैं यूज़ नहीं करता ए एफ ऑन वीडियो के टाइम पर, तो मैंने इसको भी कस्टमाइज़ कर रखा है। ये मेरी रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो गई और ये स्टॉप हो गई। सेम इससे भी हो गई, स्टार्ट और स्टॉप, तो दोनों ही बटन्स मैंने कस्टमाइज़ कर रखी हैं।
तो ये तो था मेरे कैमरे की कीज़ का कस्टमाइजेशन पार्ट। अब ये देख लेते हैं कि ये कस्टमाइजेशन करना कैसे है। So let's jump into the video and see how to do it.
तो चलिए अब देख लेते हैं कि ये बटन्स कस्टमाइज़ कैसे की जा सकती हैं। वैसे जो ऑलरेडी सोनी यूज़ कर रहे हैं उनको पता होगा, पर जिन्होंने नया नया परचेज़ किया है वो कैसे कस्टमाइज़ करेंगे बटन्स को, वो मैं बता देता हूँ फ़िलहाल। तो आपको जाना है सेकंड टैब में, और सेकंड टैब में नीचे आना है और आपको आना है सेकंड टैब के I think seventh page या एट्थ पेज पर। ओके, सेकंड टैब के एट्थ पेज पर आपको जाना है। यहाँ पर ये कस्टम कीज़ का ऑप्शन है। तो पहला वाला कस्टम कीज़ जो दिखा रहा है ये दिखा रहा है फ़ोटो के लिए, सेकंड वाला वीडियोस के लिए, और फिर ये थर्ड वाला कस्टम की है प्लेबैक के लिए। तो मुझे वीडियोस के लिए चाहिए, मैं वीडियो की कस्टम की में जाता हूँ। यहाँ पर देखिए तीन पेजेस हैं, फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड। ये तीनों पेजेस में मैं टॉगल करके एक एक करके इधर उधर जा सकता हूँ। तो फर्स्ट पेज पर कौन कौन से ऑप्शन है, कंट्रोल व्हील पर मैंने आईएसओ ले रखा है, यानी कि ये कंट्रोल व्हील, इस पर मैंने आईएसओ ले रखा है। अगर इस पर एंटर करते हैं तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आपको मिलते हैं। देखिए चार पेजेस हैं यहाँ पर, ऑटो फोकस का एक पेज है, एक्सपोजर का एक पेज है, वाइट बैलेंस का एक पेज है, अदर्स का एक पेज है। इतने पेजेस हैं, तो इनमें कई सारे ऑप्शंस हैं जो चाहे आप वहाँ से यहाँ से ले सकते हैं। तो मैंने फ़िलहाल आईएसओ ले रखा है यहाँ पर।
ठीक है, फिर बढ़ते हैं। ये कस्टम बटन वन कौन सी है, ये रही कस्टम बटन वन। इस पर मैंने क्या ले रखा है, ये मैंने बताया था क्रॉप फैक्टर जो होता है इसका मैंने वो ले रखा है एक्स्ट्रा पंच के लिए, A P S C thirty five ये मैंने ले रखा है। इससे इससे क्या होता है कि जो भी आपका लेंस होगा मैक्सिमम रीच पर जाने के बाद भी अगर आपको एक्स्ट्रा पंच चाहिए, एक्स्ट्रा जूम चाहिए, तो मैं इस बटन से वो अचीव कर लेता हूँ। थर्ड, उसके बाद कस्टम टू बटन मैंने वाइट बैलेंस ले रखा है। खोलेंगे आप तो इसमें पूरी लिस्ट खुलेगी एटीन पेजेस तक की, देखिए एटीन पेजेस हैं इसमें। तो ये सारा आप नीचे स्क्रॉल करके देख लीजिएगा कि कौन सा ऑप्शन आपको वहाँ पर चाहिए। फ़िलहाल मैंने वाइट बैलेंस ले रखा है, वाइट बैलेंस पर टिक कर देता हूँ। नेक्स्ट है कस्टम थ्री बटन। कस्टम थ्री कौन सा है, ये है इसका C three button. C three button पर मैंने auto focus, manual focus, toggle ले रखा है। इसको भी आप चेक कर, कर सकते हैं। वही एटीन पेजेस फिर से इसमें आ जाएंगे। जो भी ऑप्शन चाहिए आपको कस्टमाइज़ करने के लिए वो इससे कस्टमाइज़ कर लीजिए आप उसको। ओके, ओ, ओ, मैंने चेंज कर दिया, ये रखा था। फिर है ये कस्टम बटन फोर, यानी कि ये डिलीट वाली बटन, ये है सी फोर। इस पर मैंने फोकस एरिया ले रखा है, जो कि मैंने आपको दिखाया था यहाँ पर। ये फोकस एरिया आ जाएगा कि फोकस एरिया कौन सा मुझे सेलेक्ट करना है। ये भी बहुत यूज़फुल रहता है अलग-अलग सिचुएशन में, शूट के टाइम पर अलग-अलग सिचुएशन में, तो ये बहुत हेल्पफुल रहता है। तो वो मैंने डिलीट की पर फिलहाल कस्टमाइज़ कर रखा है। ये चार हो गए। बढ़ते हैं नेक्स्ट पेज पर। नेक्स्ट पेज पर आ जाता है, इतने सारे ऑप्शन है आपका। आ, तो पहला है इसमें मल्टी सेलेक्टर सेंटर बटन, मैंने face eye priority in auto focus ले रखा है, यानी ये वाला है मल्टी सेलेक्टर, इस पर मैंने ले रखा है, देखिए फेस डिटेक्शन ऑन और ऑफ का, ये मैंने बताया था आपको, ये ले रखा है। उसके बाद सेंटर बटन पर मैंने फॉलो कस्टम, यानी कि जो फोटोज़ में सेटिंग होंगी वही कंटिन्यू करेगा मेरा। इस पेज पर मैंने कुछ खास चेंजेस नहीं किए, सिर्फ ये मल्टी सेलेक्टर वाला चेंज किया है, बाकी एज it is रखा है। बाकी का मुझे ज़रूरत नहीं थी क्योंकि चारों कीज़ कस्टमाइज़ हो गई और फिर मैंने इसको कस्टमाइज़ किया, तो ये मुझे सेकंड पेज पर मिला था, face eye priority in auto focus. ठीक है, तो बढ़ते हैं थर्ड पेज पर। थर्ड पेज पर मैंने कोई चेंजेस नहीं किए हुए हैं, जो बाय डिफ़ॉल्ट था। आप चाहें तो इसमें ए एल बटन और इसको आप चेंज कर सकते हैं। तो मुझे सिर्फ इसकी रिक्वायरमेंट थी, इस पर मुझे रिकॉर्डिंग चाहिए थी इस बटन पर, क्योंकि ये बटन बहुत कॉर्नर में है, कई बार दिक्कत हो जाती है यहाँ तक दबाने में। तो मैंने इस बटन पर भी रिकॉर्डिंग कर रखी थी, यानी इन दोनों से ही रिकॉर्डिंग स्टार्ट और स्टॉप होगी मेरी। वो मैंने यहाँ थर्ड पेज में जाके ऑटो फोकस ऑन बटन को यहाँ पर मूवी सेलेक्ट कर रखा है, यानी इससे मूवी मेरी ऑन ऑफ हो जाएगी, स्टार्ट और स्टॉप हो जाएगी। तो ये सिंपली मैंने सिर्फ इतना ही कस्टमाइज़ कर रखा है। तो ये था कस्टमाइज़ करने का कुछ तरीका। और क्विक एक्सेस के लिए जो भी आपको बेसिक चीज़ें, जैसा कि मैंने बताया था आपको कि बेसिक चीज़ें चाहिए होती हैं, एक्स्ट्रा जूम के लिए, वाइट बैलेंस के लिए, मैनुअल फोकस ऑन ऑफ के लिए, फोकस पॉइंट्स के लिए कौन सा पॉइंट फोकस यूज़ करना है आपको उसके लिए, आईएसओ के लिए, शटर के लिए और अपर्चर के लिए। इतनी चीज़ें बेसिक हैं जो आपको शूट के टाइम पर चाहिए होती हैं क्विक एक्सेस में।
So with the help of this customization you can save your tons of time. Hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए take care and thank you so much for watching.